हेलो स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पे। इसका नाम है Ankit Singh और जैसे कि आप सभी को पता है मेरा भी नाम अंकित है यार। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लो यार। तो जैसे कि आप सभी को बता दूं यार, फर्स्ट ईयर इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो यार, जैसे कि कॉलेज वगैरह मिल गया आप सभी को और अब जो है आपका फर्स्ट सेमेस्टर जो है चालू होगा, ठीक है। फर्स्ट सेमेस्टर आपका काफ़ी छोटा होगा एज कंपेयर टू आप लोग, अगर आप बता सकते हो, अगर आपको शेड्यूल वेड्यूल पता चला होगा तो जरूर कमेंट सेक्शन में बताना कि आपका सेमेस्टर कितने मंथ में हो रहा है, ठीक है। तो देखो ग्रेड पॉइंट सिस्टम क्या होगा, जब आपका फर्स्ट सेमेस्टर खत्म हो जाएगा तो आपको यार आपकी S G P S G P A मिलेगी, जो कि आपका ओवरऑल मार्क्स होगा, ठीक है, यानी कि वो ही आपको काउंट करेगा। तो एस जी पी ए कुछ इस प्रकार से होती है। तो देखो ग्रेड क्या होता है, एक तो ग्रेड ओ यानी कि आउटस्टैंडिंग, एस यानी कि एक्सीलेंट, फिर ए यानी कि very good, B good, average, above average, C होता है एवरेज, डी होता है, ई पुअर होता है और एफ फेल होता है भाई, ठीक है। तो देखो अगर किस, कोई आउटस्टैंडिंग यानी कि ओ ग्रेड किसी को आ रहा है तो उसको ग्रेड पॉइंट जो मिलता है वो टेन होता है, अ, जो एस होता है उसको नाइन मिलता है, ए को एट, बी को सेवन, सी को सिक्स, डी को फाइव और ई को फोर और एफ को जीरो, यानी फेल जो है अब उसको ग्रेड सिस्टम क्या है, ठीक है। तो देखो यार मैं आपको ये बताना चाहता हूँ अब इसमें अच्छा क्या है, हमको अगर कॉलेज में कितना मेंटेन करके रखना चाहिए। तो देखो यार मैं तो ये कहूँगा अगर सेवन से सेवन के अबव आ रहा है, ठीक है, सेवन के अबव आ रहा है तो काफ़ी ठीक है यार, ठीक है, तब मतलब सही चल रहा है। पर अगर आपको एट, नाइन या टेन आ रहा है तब तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, तब तो आप सही जगह पे हो, ठीक है। अगर पर सेवन के ऊपर आ रहा है तो भी ठीक है। और जो कुछ पूछेंगे सर अगर सिक्स है तो सिक्स के ऊपर है तो ठीक है क्या, देखो यार सिक्स के ऊपर भी सही है क्योंकि, अ, सेमेस्टर भाई छोटे होंगे और उतने अच्छे से स्टडी हो नहीं पाएगी। तो मैं बता रहा हूँ फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट बच्चों को सिक्स के अबव ही आएगा, ठीक है, सिक्स के अबव ही आएगा। बहुत कम बच्चे होंगे क्लास में जो कि नाइन के अबव या एट के अबव लेके आएंगे, ठीक है, तो ठीक है, ठीक है, सिक्स के अबव भी ठीक है। तो बस इसी तरीके से, पर इसको बढ़ाने की कोशिश करना, ये नहीं कि सिक्स सिक्स ही आ रहा है, सिक्स से सेवन करना, सेवन से एट करना, एट से नाइन, ठीक है, तभी सही होगा। बाकी डी और ई वाले भी अगर जो जिनके फेल होने के नौबत है, अगर डी ई भी आ जा रहा है तो चलो यार ठीक है, पर फेल मत होना, अ, पहले ही सेमेस्टर में बैकलॉग ना आ जाए, कोई भी सब्जेक्ट में रीअपियर ना आए, ये कोशिश करना, ठीक है। तो होप करता हूँ समझ में आएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करो, वीडियो एंड करते हैं, थैंक यू.